आपने जरूर सुना होगा कि बीना मागे किसी को free में advice नहीं देनी चाहिए क्योंकि इससे लोग आपकी बात की value नहीं करते लेकिन मैं तो कह रहा हूँ कि आप मागने पर भी अपनी advice या फिर opinion फ्री में मत दीजिए क्योंकि आपकी value बहुत जादा है और आप अपना जो भी opinion या फिर advice दे रहा है उसकी knowledge आपने अपने experience, मेहनत और दिमाग को utilize करके पाया है जिसकी लिए आपका काफी time भी लगाया है इसलिए आपका opinion बहुत ही कीमती है और इसे free में तो किसी को भी मत दीजिए वैसे मैं आपको एक ऐसे ही Google के app के बारे में बता रहा हूँ जो कि आपके opinion के बतले आपको Google Play credit देता है और इसके लिए आपको सिर्फ आधा या फिक एक नट ही लगता है वही अगर आप iOS user है तो आप PayPal के जरीए पैसे सीधे अपने account में भी पा सकते हैं तो Hello Everyone, I am Anraak Dubey and today I will tell you how to earn money or Google Play credit with the help of Google Openian Reward app अगर आप ट्रेवल करते हैं अथवा किसी रेस्टोरेंट में खाना खाते हैं या फिर किसी सौपिंग मॉल से सौपिंग करते हैं आजकल हर जगा आपसे उस जगा की सर्वीस, प्रोडक्ट क्वाल्टी, साफ सफाई, स्टाप बिहेवियर आदि के बारे में आपसे फीडवेक मागा जाता है और आपकी फीडवेक के ही द्वागा ये सभी अपने प्रोडक्ट की क्वाल्टी और सर्वीस को बहतर बनाते हैं तो ठीक इसी तरीके से गूगल ओपिनियन डिवार्ड भी आपसे ओपिनियन पोल, होटल रिव्यूज, मर्चेंट, सैटिस्फेक्शन सर्वे आदिक जरिए आपकी राय पूछता है और चुकि कंपणिया इस तरीके के सर्वे के लिए अच्छा खासा पैसा खर्च करती हैं और उनके लिए कस्टमर की पसंद बहुत ही जादा मैने रखती है इसलिए आपको सर्वे में दी गई जानकारी के बतले आपको रिवार्ड या फिर पैसे दिये जाते हैं तो आएए इस एप को कैसे इंस्टाल करते हैं उसे देखते हैं इस एप को इंस्टाल करने के लिए आप प्ले स्टोर पे जाके गूगल ओपिनियन डिवार्ड सर्च करें और उस पर जैसे यह रिजल्ट आए आप इस एप को इंस्टाल कर लें वैसे यह app मैंने चेक किया था दो साल पहले तक इसमें इंडिया के लिए compatible नहीं दिखा रहा था लेकिन यह अभी इसमें इंडिया एवलेबल है तो इसका मतलब यह last year ही इसमें इंडिया एड़ हुआ है तो इस app को जैसे ही आप खोलेंगे यह simple सा setup है आप इसे complete कर लें और इसमें आप email id वहीं डाले हैं जो आप इस device में चला रहे हैं तो वहीं आप इसमें location history भी on कर सकते हैं ताकि आप कहीं भी जाए तो उस area में जो भी survey एवलेबल हो यह जैसे hotel restaurant वह आपको दिख सकते हैं अगर आप android user है तो आप इस app से मिलने वाले पैसे को google play store पे redeem करके paired apps, subscription, movies यह फिर book आदी खरीच सकते हैं तथा in app purchase भी कर सकते हैं वहीं अगर आप iOS user है तो आपका जिस Google ID से PayPal account है उसी ID से Google My Opinion app में भी login करें जिससे अगर survey से आपका $2 complete हो जाता है तो Google आपके PayPal account में आप ऐसा सीज़े transfer कर सके हैं वैसे इस app में आपको तुरण survey नहीं मिलेंगे क्योंकि इसकी frequency महिने में 3-4 survey की ही है इसलिए आप इस app का notification हमेशा on रखें और जब नए survey का notification आए तो आप free time में दियेगे survey को complete करें इस app को install करने के just अगले ही दिन मुझे ये survey मिला जिसमें से लगवक तीन सवाल इसमें दिये गए हैं चुकि मैंने अपने language में हिंदी इंग्लिस दोनों से लिट किया था तो ये survey मुझे हिंदी में मिला तो इस तरीके से मैं अपने सारे questions का इसमें जवाब देता हूँ और इसमें जितने ज़्यादा questions होंगे उस हिसाब से इसका reward भी मुझे मिलेगा तो ये दूसरा सवाल कि आप TV पर सौहर कितने इस्तमाल करते हैं कितने भार देखते हैं ये बहुत सिंपल सा questions है जिसे हर कोई कोई बहुत IQ की जगरत नहीं इसे देने के लिए और जैसी ये reward मेरा complete हुआ देखिए तीन रुपे 22 पैसे मिले हैं जिसे मैं प्ले स्टोर पे redeem कर सकता हूँ वहीं इस सर्वे से मिलने वाला amount सर्वे टू सर्वे वेरी करता है और हर एक सर्वे में पूछे जाने वाले प्रस्णों की संख्या तथा सर्वे मिलने वाले समय के अनुसार हर एक सर्वे में मिलने वाले पैसे को decide करता है इसमें सर्वे की धनराशी की बात की जाए तो यह 1 रुपए से लेकर के 75 रुपए के बीच में हो सकती है और अगर एवरेज में देखें तो अगर आपको एक सर्वे का 5-6 रुपए भी मिल रहा है तो आपको ये मेरा वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके जोरूर बताएं वही अगर आपको मेरे ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और मैं शेनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद